Hello guys, welcome back to the new video. आज की इस वीडियो के अंदर मैंने ऐसे स्मार्टफोन सेलेक्ट किए हैं टॉप फोर बेस्ट फाइव जी, जिनमें आपको एट जी बी रैम देखने को मिल जाएगी, two fifty six G B storage, साथ ही आपको super AMOLED display and top notch level का वन हंड्रेड एट मेगापिक्सल का कैमरा सेटअप, पावरफुल चिपसेट जिसकी वजह से आप अल्ट्रा एच डी में गेमिंग कर सकते हैं, स्नैपड्रैगन का है, साथ ही आपको काफ़ी अच्छी बैटरी एंड साथ ही फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगी। बीस से पच्चीस हज़ार के प्राइस पॉइंट पर मैंने काफ़ी रिसर्च, एनालाइज एंड रिव्यू करने के बाद ये टॉप फोर स्मार्टफोन शॉर्टलिस्ट किए हैं जो कि आपको इस टाइम पर प्राइस के हिसाब से वैल्यू फॉर मनी रह सकते हैं। विदाउट टाइम वेस्ट के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लेना। दोस्तों ये चारों स्मार्टफोन हमने रैंकिंग वाइज नहीं रखे हैं, तो आप अपने प्रायोरिटी के हिसाब से कोई सा भी परचेस कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस लिस्ट के फर्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि रहता है दोस्तों लावा अग्नि टू। बीस हज़ार के प्राइस पॉइंट पर आपको काफ़ी अच्छे फीचर दिए गए हैं इस स्मार्टफोन के अंदर, जो कि मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन करने वाला हूं। आपको ये क्यों परचेस करना चाहिए ये भी मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले बात करते हैं स्मार्टफोन के डिस्प्ले के बारे में। तो इसमें आपको कर्व्ड AMOLED six point seventy eight inch की डिस्प्ले देखने को मिलती है, जिसमें आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है, वन बिलियन कलर्स की सपोर्ट दी गई है, एच डी आर टेन प्लस की सपोर्ट भी है, नाइन हंड्रेड फिफ्टी नीट्स की पीक ब्राइटनेस है, फीचर लोडेड डिस्प्ले है काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन के साथ। एंड इसमें प्रोसेसर दिया गया है दोस्तों ऑक्टा कोर मीडियाटेक डायमेंसिटी वाला सेवन थाउजेंड फिफ्टी, सिक्स नैनोमीटर के साथ आता है, एंड्रॉइड वर्जन थर्टीन पर बेस्ड है। Eight G B two fifty six G B का बेस वेरिएंट है। ऑलरेडी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है कि इसमें आपको eight G B RAM two fifty six G B की स्टोरेज देखने को मिलेगी बीस हज़ार के प्राइस पॉइंट पर। साथ ही क्वाड कैमरा सेटअप है रियर पार्ट में इस स्मार्टफोन के। मेन प्राइमरी कैमरा आपको पचास मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, दो दो मेगापिक्सल के मैक्रो डेप्थ हैं, फोर के थर्टी एफ पी एस में आप मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट में सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, ओ टी जी सपोर्ट करता है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, four thousand seven hundred M H की बैटरी है, सिक्सटी सिक्स वॉट की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट दी गई है। इसमें एक ही कलर स्कीम ऑफर की गई है कंपनी की तरफ से, जो कि आप ऑफिशियल वीडियो में देख पा रहे होंगे, ब्लू है ये। ओके, टू हंड्रेड टेन ग्राम का वेट है, एट पॉइंट एट एम एम की थिकनेस है। स्मार्टफोन की लाइक डायमेंशंस और वेट भी काफ़ी अच्छा है, आप डेफिनेटली इसको कंसिडर कर सकते हैं इस प्राइस पॉइंट पर। अब बात करते हैं नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि रहता है शाओमी की तरफ से Redmi K fifty आई। ये एक ऑलराउंडर गेमिंग स्मार्टफोन है। अगर आपको बीस से पच्चीस हज़ार के प्राइस पॉइंट पर काफ़ी पावरफुल गेमिंग स्मार्टफोन परचेस करना चाहता है, आप इसकी तरफ जा सकते हैं। क्यों? इसमें आपको काफ़ी अच्छे फीचर दिए गए हैं जो कि आपको गेमिंग में नीड होती है जिन फीचरों की। ओके, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में। इसमें आपको double F S L C D six point six inch की डिस्प्ले देखने को मिलती है। रिफ्रेश रेट एक सौ चवालीस हर्ट्ज का है, जो कि गेमिंग परफॉर्मेंस को आपको काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट करेगा। एच डी आर टेन की सपोर्ट है, डॉल्बी विजन है, 650 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है, साथ ही कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन दी गई है। ऑक्टा कोर मीडियाटेक डायमेंसिटी आपको 8105 नंबर के साथ आपको 5G processor देखने को मिलेगा, जो कि अपग्रेडेबल एंड्रॉइड 13 है और आउट ऑफ द बॉक्स आपको एंड्रॉइड 12 पर देखने को मिलेगा बेस्ट। MIUI 14 पर आपको रन करते हुए देखने को मिलेगा। Six G B one twenty eight G B का बेस वेरिएंट है। U F S three point one type की स्टोरेज देखने को मिलेगी। मेन आपको प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो, फोर के थर्टी एफ पी एस में मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। रियर पार्ट में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, स्टीरियो स्पीकर्स हैं, थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक है, ओ टी जी सपोर्ट करता है, साइड माउंटेन फिंगरप्रिंट सेंसर है। इसमें आपको five thousand eighty M H की बैटरी देखने को मिलेगी, 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट दी गई है। बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको 200 ग्राम का वेट देखने को मिलता है, एट पॉइंट नाइन एम की थिकनेस देखने को मिलेगी। ये स्मार्टफोन काफ़ी लाइट वेट, कॉम्पैक्ट और स्लिम तो नहीं है, बिकॉज आपको फाइव थाउजेंड एट्टी एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, थोड़ा सा बल्कि देखने को मिलेगा और थोड़ा सा आपको हैवी वेट भी देखने को मिलेगा। इसको आप परचेस कर सकते हैं आपकी प्रायोरिटी को अगर फुलफिल कर रहा है तब। बाकी दोस्तों नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में बात करें जो कि रहता है मोटोरोला की तरफ से एस थर्टी। इस प्राइस पॉइंट पर ये स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। लाइक इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा कम वेट देखने को मिलेगा, बहुत ही लाइट वेट है और बहुत ही ज़्यादा ये स्मार्टफोन स्लिम है। ओके, लाइक 6.8 एम एम की थिकनेस देखने को मिलेगी, 155 ग्राम का वेट देखने को मिलेगा, वाटर रेपेलेंट डिज़ाइन के साथ आता है, बैक फ्रेम प्लास्टिक के हैं, गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन दी गई है। बॉडी मैंने आपको पूरी बता दी है, बिल्ड क्वालिटी कैसी मिलती है सारी चीज़ें बता दी है। अब बात करते हैं स्पेक्स के बारे में step by step. AMOLED six point five inches का पैनल है डिस्प्ले में, 1 बिलियन कलर्स की सपोर्ट है जिसमें 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, एच डी आर टेन प्लस की सपोर्ट है डिस्प्ले में, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन दी गई है। इसमें आपको प्रोसेसर देखने को मिलेगा octa core Qualcomm Snapdragon seven seventy eight G plus five G six nanometer के साथ आता है। Out of the box Android twelve पर देखने को मिलेगा जो कि अपग्रेडेबल एंड्रॉइड 13 है। ओके, इसमें आपको six G B one twenty eight G B का बेस वेरिएंट देखने को मिलेगा। रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप है, फिफ्टी मेगा पिक्सल का प्राइमरी, पचास मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड, दो मेगा पिक्सल का depth lens, four K thirty F P S में मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट में आपको बत्तीस मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा और दोस्तों फ्रंट से भी आप फोर के थर्टी एफ पी एस में मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। स्टीरियो स्पीकर्स हैं, थ्री पॉइंट फाइव का जैक इसमें नहीं दिया गया है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, साथ ही U S B type C two point two, four thousand twenty M H की बैटरी है जिसके साथ आपको 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट देखने को मिलेगी। और इसमें आपको काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी ऑफर की गई जो कि ऑलरेडी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी है। बहुत ही ज़्यादा स्लिमेस्ट है, इन हैंड फील आपको मोटोरोला की ब्रांडिंग के साथ काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम देखने को मिलेगी, तो इसको आप परचेस कर सकते हैं। एंड दोस्तों अब बात करते हैं इस लिस्ट के फोर्थ एंड लास्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि रहता है रियलमी की तरफ से टेन प्रो प्लस। ये आपको 20 से पच्चीस हज़ार के प्राइस पॉइंट पर नहीं देखने को मिलेगा, 25 से थोड़ा सा कॉस्टली है, 26 से सत्ताईस हज़ार का ये स्मार्टफोन आपको देखने को मिलेगा।
अगर आप 2000 इंक्रीज कर सकते हैं तो इसकी तरफ आप स्विच हो सकते हैं, क्योंकि ये एक फीचर लोडेड Curved Display वाला स्मार्टफोन है। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सारे फीचर इस स्मार्टफोन के बताने वाला हूं, जो कि आपको डिस्प्ले देखने को मिलती है कर्व्ड AMOLED 6.7 इंचेस की, HDR10 plus की सपोर्ट है, 1 बिलियन कलर्स की सपोर्ट है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, 800 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। इसमें आपको चिपसेट देखने को मिलेगा octa core MediaTek Dimensity 1080, 6 nanometer के साथ आता है, एंड्रॉइड वर्जन 13 पर बेस्ड है। Realme UI 4.0 पर आपको रन करते हुए देखने को मिलेगा। काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है इस प्राइस पॉइंट पर। Six G B one twenty eight G B का बेस वेरिएंट है। रियर पार्ट में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो, 4K 30 FPS में आप इजीली मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, फ्रंट से नहीं रियर से। फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, स्टीरियो स्पीकर्स है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, 5000 एम एच की बैटरी है, जिसके साथ आपको 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट देखने को मिलेगी। 5,50,000 के अराउंड आपको अंतुतु स्कोर देखने को मिलेगा। बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करूँ तो बैक फ्रेम प्लास्टिक के है, ग्लास की प्रोटेक्शन डिस्प्ले के अंदर दी गई है, 173 ग्राम का वेट है, 7.8 mm की थिकनेस है। इसको भी आप परचेस कर सकते हैं इस प्राइस पॉइंट पर। दोस्तों Realme 10 Pro Plus 5G काफ़ी the better value for money smartphone है। अगर आपका बजट 26 से 27 हज़ार है तो आप इसकी तरफ स्विच हो सकते हैं। बाकी मेरा अगर ओपिनियन जानना चाहते हैं इन चारों स्मार्टफोनों में से तो आप लावा अग्नि 2 की तरफ जा सकते हैं। अगर आपका बजट जो है ना ही पच्चीस हज़ार है, ना ही सत्ताईस हज़ार है और ना ही उन्नीस हज़ार है, बीस हज़ार के प्राइस पॉइंट पर परचेस कर सकते हैं लावा अग्नि 2 को। इंडियन ब्रांड के साथ आपको प्रीमियम फ्लैगशिप स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है, जो कि फीचर लोडेड है। बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लेना। और दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वाले कैसी न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.